नमस्ते दोस्तों स्वाधत है आपका सार्थी टेकनोलजी के वॉली लाइबरेरी स्रीज में और ये हमारी स्रीज का दूसरा वीडियो है और इस वीडियो में हम पहले ये देखेंगे कि लाइबरेरी को अपने प्रोजेक्ट में एड कैसे करते हैं और उसके बाद एक स्ट्रि दिशन रहा है कि कभी भी आप किसी लाइब्रेरी को एड करें तो उसकी ओफिशिल वेबसाइट पर जाकर चेक कर लें कि लेटेस्ट वर्जन कौन सा चल रहा है तो यहां इसका जो वेबसाइट है वो है google.github.io forward slash volley इसमें नीचे जब हम आएंगे तो यहां पर हमें इसका लेटेस्ट वर्जन 1.2.1 यह दिखाई दे रहा है तो हमें इस लाइन को ही कौपी करना है यहां से और अपने Android प्रोजेक्ट में यहां से उपन करना है Gradle फाइल यहां कीजिए पेस्ट और आप और इन्फोर्मेशन भी यहां पर देख सकते हैं जो इसे की compile SDK version 32 है build version 30 है और minimum SDK 26 है तो यह कुछ numbers है जिसे आप यूज कर सकते हैं क्योंकि कभी कभी latest version यूज करने के बाद errors आती है तो मैं जश्ट यह शो करना चाहता हूं कि मेरी configuration क्या है तो इसको paste करने के बाद हमें किलिक करना है sync now पर तो sync complete हो चुका है और यह library हमारे project में add हो चुकी है क्योंकि हम networking का काम कर रहे हैं इसलिए हमें एक network permission add करनी है जो कि हम करेंगे manifest file में तो यहां पर uses permission internet तो सब कुछ ready है अब हमें अपनी coding करने है इसको करेंगे बंद और इसे भी बंद जावा से पहले हम चलते हैं XML फाइल में और यहां पर हमारे पास दो components है एक है text view और एक है button तो जब भी हम button पर क्लिक करेंगे request send होगी और वहां से response में जो भी हमें text मिलेगा वो हम इस text view में show करेंगे तो आईए main activity.java और यहां पर हमें सबसे पहले तो वो address लिखना है और वो address हम लिखेंगे जो URL है वो एक string object में तो जो address है वो है यह ठीक तो w3schools.com forward slash xml forward slash note.xml यह एक xml फाइल है लेकिन इसको हम एक text के रूप में use कर सकते हैं तो इसको हमें copy करना है और यहां पर paste हमारे पास एक URL है जिसका use हम करने वाले हैं. next thing हमें एक request q object बनाना है और यह होगा volley.new request q यहां इसे चाहिए context तो context is this ठीक अब हमें एक string request object बनाना है और उसके लिए फिर हम यहां मराएंगे string request यहां पर यहां पर इसे चार आर्गमेंट्स चाहिए और मैं चाहूंगा कि आप चारों को बहुत ध्यान से समझें पहला है method जैसा कि आप हो सकता है आपने अगर PHP या GSP जैसे प्लेटफॉर्म पर काम किया होगा या उसको थोड़ा सीखा होगा तो आपने आपको यह पता होगा get और post ऐसे हमारे पास methods होते हैं तो हम यहाँ पर get का यूज कर रहे हैं तो हमारा जो पहला argument है वो है method उसके बाद इसे चाहिए url तो url हमारे पास ready है अब इसे दो listener चाहिए एक listener जहां हमें response मिलेगा और एक listener जहां हमें error मिलेगा अगर हमें कोई error मिलती है तो यहाँ पर जो पहला listener है वो है response का ठीक और इसके बाद यहां पर लगाएंगे comma और दूसरा listener error के लिए यहां पर semicolon तो जो भी हमें response मिलेगा वो हम हम यहां से access कर सकते हैं इस object से और अगर कोई error हो सकता हमारे URL में कोई error है या फिर server के response में कोई problem है तो वो error हम यहां पर इसको catch कर सकते हैं तो response में हम यूज करेंगे text view set text ठीक और error के लिए भी हम same text भी यूज कर सकते हैं एक लास्ट चीज हमारे पात जो बची है वो है button listener तो वो हम बनाएंगे यहां पर और जैसे ही button click करेंगे हम button click पर अपना request q में add कर देंगे तो यहां पर q.add और string request हमारा code ready है चलिए इसे try करते हैं तो प्रोजेक्ट चल रहा है हमारा तो यहां पर देख सकते हैं हमारा project run हो गया और अब हम तो अगले वीडियो में हम जेसन रिक्वेस्ट के बारे में सीखेंगे तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन को थोड़ा सा हिट कर दीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर भी कर सकते हैं मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार